देखिए, CTET की गणित में अन्य UPTET गणित की अपेक्षा थोड़ा सा डिफरेंट आता है, थोड़ा सा अलग आता है। UPTET गणित जब हम पढ़ते हैं तो हमें सॉल्व करने के लिए आते हैं और प्रश्नों को सॉल्व करते हैं, और यहाँ तक कि जो उसके कैलकुलेशन होते हैं, जो उसकी मैथमेटिक्स होती है, वो थोड़ी सी टफ होती है। लेकिन जब CTET की बात करते हैं, जब CTET पढ़ते हैं तो CTET की जो गणित होती है, जो CTET की मैथमेटिक्स होती है, एकदम ईजी होती है। अब ईजी का तात्पर्य क्या है, इसमें 30 क्वेश्चन आते हैं गणित से, लेकिन जो ये 30 प्रश्न होते हैं, इस 30 प्रश्न में भी दो डिवाइड होता है। 15 नंबर मैथमेटिक्स होता है और 15 नंबर मैथमेटिक्स पेडोलॉजी या मैथमेटिक्स होता है, मतलब गणित का शिक्षा शास्त्र। और जो यह 15 नंबर होते हैं, इसके भी दो पार्ट होते हैं, इसके भी दो पार्ट। दो पार्ट में क्या होता है, एक पार्ट में आपका अर्थमेटिक्स हो जाता है, दूसरे में ज्योमेट्री हो जाता है। तो इसके भी दो पार्ट होते हैं। यहाँ आते हैं, यहाँ पे भी दो पार्ट हो जाते हैं। एक आपका डायरेक्ट कि कक्षा में यदि आप किसी प्राथमिक विद्यालय में या किसी कक्षा में आपके प्रति बच्चों का एनवायरनमेंट क्या है, मतलब कि NCF 2005 से 2 से 3 क्वेश्चन फिक्स रहते हैं गणित में भी। उसके बाद शिक्षण विधि, गणित की शिक्षण विधि से भी 2-3 क्वेश्चन फिक्स रहते हैं। उसके बाद एक शाखा अन्य निकलती है, वह जो शाखा होती है वो जितने भी हम बाल विकास के थियरी या थॉट्स पढ़ते हैं उनका प्रयोग हम गणित की कक्षा में कैसे करेंगे, इस प्रकार से सब मिलाकर पुनः वापस हमें 30 मार्क्स की लड़ाई मिल जाती है। तो हम लोग गलती क्या कर देते हैं, गलती कर देते हैं ये कि जब हम गणित पढ़ते हैं तो केवल गणित सॉल्व करते हैं, और जबकि गणित थोड़ा सा डिफरेंट, थोड़ा सा अलग आता है। चलिए अब शुरू करते हैं अपनी कथा वस्तु। कथा वस्तु में, गणित की कथा वस्तु में हमें केवल गणित ही पढ़ना है और गणित की भाषा पढ़नी है। सबसे पहले हम शुरू करते हैं गणित का फर्स्ट पार्ट अर्थमेटिक्स। तो जब अर्थमेटिक्स शुरू करेंगे तो अर्थमेटिक्स शुरू करने के बाद भी यहाँ से भी चरण बर चरण चलना है, क्योंकि CTET में कुछ गिने चुने मात्र 7 अध्याय से प्रश्न आते हैं। उन्हीं 7 अध्याय को पढ़ना है और एक अध्याय मुश्किल से 2 से 3 दिन में खत्म हो जाएगा। माने 14-15 दिन में आपकी CTET गणित खत्म हो जाएगी, लेकिन समझने के लिए आपको 1 से 2 क्लास 3 क्लास एक्स्ट्रा लेनी पड़ेगी। उसके बाद हम लोग गणित की थियरीज पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं हम लोग पहले संख्या पद्धति। वैसे इसका नाम इसमें संख्या पद्धति न देके आपके सिलेबस में अंकित ज्ञान दिया है। अंकित ज्ञान या संख्या पद्धति क्या होता है? संख्या पद्धति को पढ़ते समय सबसे पहले, वैसे तो गणित की भाषा में इसे नंबर सिस्टम कहते हैं, लेकिन जब CTET पढ़ते हैं तो CTET में संख्या पद्धति की जगह वह आंकिक क्षमता देते हैं। आंकिक क्षमता के बाद जोड़ घटाना गुणा भाग है। तो कहीं ना कहीं आप सब जोड़ घटाना गुणा भाग पढ़ के यहाँ तक आए हैं, ठीक। गणित कितने भी किसी की कमजोर क्यों ना हो, वह जोड़ घटाना गुणा भाग अच्छी तरह से जानता है। लेकिन फिर भी जब हम कंपटीशन के मैदान में उतरते हैं तो थोड़ी बहुत उसमें इंप्रूवमेंट की जरूरत पड़ती है, थोड़ी बहुत सुधार की जरूरत पड़ती है। वह सुधार हम लोग देखते हैं किस प्रकार से होगा। तो संख्या पद्धति में जो सबसे पहले आता है वह होता है अंक किसे कहते हैं।
जबकि यहाँ से कोई प्रश्न नहीं बनते, लेकिन फिर भी जब शुरुआत कर रहे हैं तो चरणबद्ध तरीके से एक चरण, दो चरण, तीन चरण के हिसाब से चलेंगे। अंक किसे कहते हैं, फिर आगे आता है संख्या किसे कहते हैं। अंक किसे कहते हैं और संख्या किसे कहते हैं। तो अंक किसे कहते हैं, अंक किसे कहते हैं, अंक किसे कहते हैं? देखिए, गिनती की या संख्याओं को, या जब गणित की जो मूल अंक होती है, जो मूल ध्वनियां होती हैं जिससे छोटी नहीं की जा सकती, उन्हें हम अंक कहते हैं। वो अंक की संख्या कितनी होती है? 10 होती है। कितनी होती है? 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ये अंक होते हैं। ये मूल और सबसे छोटी ध्वनि इकाई होती है जिसे हम क्या कहते हैं? अंक कहते हैं। इनकी संख्या 10 होती है। 10 कैसे होती है? 0 1 2 3 4 5 6 7 8 और 9। अब संख्या किसे कहते हैं? इन्हीं अंकों से मिलने के बाद, दो या दो से अधिक अंकों के मिलने के बाद क्या होती है? संख्याओं का निर्माण होता है। या एक या एक से अधिक, एक या एक से अधिक अंकों के मिलने के बाद क्या होता है? संख्या का निर्माण होता है। जैसे हमने लिख लिया 12, तो 12 क्या हो गई? एक संख्या हो गई। केवल 3 लिखा, 3 क्या एक अंक है। ठीक, अब आगे आते हैं हम लोग। अब संख्या और अंक पे भी प्रश्न, कुछ बहुत सारे प्रश्न बनते हैं, तो उसको हम सॉल्व कर लेते हैं, समझ लेते हैं। देखिए, संख्या किसे कहते हैं? संख्या आपको समझ में आ गया कि दो या दो से अधिक या एक या एक से अधिक अंकों के मिलने से किसका निर्माण होता है? संख्या का निर्माण होता है। संख्या निर्माण के बाद अगली जो चीज आती है वो आती है प्राकृतिक संख्या। प्राकृतिक संख्या, ये प्राकृतिक संख्या किसे कहते हैं? नहीं, गिनती की संख्याओं को प्राकृतिक संख्या कहते हैं। क्या कहते हैं? गिनती की संख्याओं को हम प्राकृतिक संख्या कहते हैं, इसे नेचुरल नंबर भी कहते हैं। गिनती की संख्या क्या होती है? 1 2 3 4 5 6 डॉट डॉट इनफिनाइट तक, मतलब कि एक से गिनती शुरू करते हैं, उसका अंत कितना होगा ये नहीं पता, जोड़ते जाइए, पढ़ते जाइए, पढ़ते जाइए। तो इसमें क्या होता है, प्रत्येक एक संख्या में एक जोड़ने के बाद जो अगली संख्या प्राप्त होती है उसे हम क्या कहते हैं? वो उसकी अनुवर्ती संख्या होती है। अब हमने क्या सीखा यहाँ, अब यहाँ हमें मिलेगा अनुवर्ती और पूर्ववर्ती। ये अनुवर्ती पूर्ववर्ती क्या होती है उसको समझ लेते हैं। पहले ये देख लेते हैं प्राकृतिक संख्या किसे कहते हैं। पुनः तो हमने क्या सीखा कि गिनती की संख्याओं को हम प्राकृतिक संख्या कहते हैं। गिनती की संख्या क्या कहते हैं हम? प्राकृतिक संख्या कहते हैं। और सबसे छोटी जो प्राकृतिक संख्या होती है वो एक है। ठीक, सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या एक, और सबसे बड़ी अनंत होती है। दो प्रश्न यहाँ से बन सकते हैं। पहला प्रश्न ये पूछ सकता है कि सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या क्या होती है? तो सबसे छोटी जो प्राकृतिक संख्या होती है वो एक होती है। एक से छोटी देखिए प्राकृतिक संख्या नहीं है। सबसे बड़ी की बात करेंगे अनंत। अब अनंत क्यों होगी? क्योंकि हर संख्या, जैसे कोई भी संख्या आपने ले लिया, जैसे कोई संख्या ले लिया, जैसे इतनी बड़ी संख्या ले लिया आपने, लेकिन जैसे इसमें हम एक जोड़ेंगे या इसकी जो अनुवर्ती संख्या होगी वैसे आप चाहे जितनी बड़ी संख्या सोच लीजिए, लेकिन जैसे उसमें एक जोड़ते हैं, एक ऐड करते हैं, हमें उससे बड़ी या उससे अगली संख्या प्राप्त हो जाती है। इसलिए हम यह नहीं कह सकते कि सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या यह है, ठीक, उससे बड़ी प्राकृतिक संख्या हो सकती है। तो सबसे बड़ी जो प्राकृतिक संख्या होती है वो अनंत होती है, सबसे छोटी क्या होती है, एक होती है। अब एक कॉन्सेप्ट, एक बात इसमें और निकलेगी कि प्रत्येक संख्या, प्राकृतिक संख्या, प्रत्येक संख्या अपनी पिछली संख्या से एक अधिक होती है। देखिए कोई 5 4 से एक अधिक है, पिछली संख्या से एक अधिक होती है, तो एक अधिक होने को हम क्या कहते हैं, अनुवर्ती कहते हैं। जैसे अगर 4 की अनुवर्ती कह दिया तो 4 की अनुवर्ती क्या होगी, 5। अनुवर्ती माने अगली संख्या। 12 की अनुवर्ती 13, 15 की अनुवर्ती 16, 20 की अनुवर्ती 21, 25 की अनुवर्ती 128 की अनुवर्ती 129। अब पूर्ववर्ती किसे कहते हैं, जैसे पूछे 4 की पूर्ववर्ती, पूर्ववर्ती कहती तब 3, ठीक। तो पूर्ववर्ती माने पहली संख्या, माने किसी संख्या में अगर एक घटा देंगे तो हमें पूर्ववर्ती संख्या प्राप्त हो जाएगी, एक जोड़ देंगे तो हमें अनुवर्ती या अगली संख्या प्राप्त हो जाएगी। हमने दो चीजें सीखा, पूर्ववर्ती और अनुवर्ती। लेकिन CTET में क्वेश्चन पूछ चुका है और पूछा क्या है, उत्तरवर्ती संख्या। उत्तरवर्ती संख्या किसे कहते हैं? उत्तरवर्ती, उसमें दिया था क्वेश्चन क्या था कि 999 की अनुवर्ती की उत्तरवर्ती क्या होगी, इसकी अनुवर्ती की उत्तरवर्ती क्या होगी। अनुवर्ती माने धन एक, अरे उत्तरवर्ती क्या आ गया, हम लोगों ने दो ही पढ़ा था, अनुवर्ती और पूर्ववर्ती। उत्तरवर्ती का मतलब होता है पूर्ववर्ती, इसे उत्तरवर्ती के नाम से भी जानते हैं। तो लिख लीजिएगा उत्तरवर्ती माने -1 कर देंगे तो संख्या, मूल संख्या ही प्राप्त होगी। उत्तरवर्ती माने -1, अनुवर्ती माने +1। तो जो हमने क्या सीखा, अनुवर्ती और पूर्ववर्ती। अनुवर्ती माने अगली संख्या, पूर्ववर्ती माने पिछली संख्या, और पिछली संख्या को ही क्या कहते हैं, उत्तरवर्ती संख्या भी कहते हैं। इसलिए लैंग्वेज ध्यान दीजिए, क्योंकि CTET में सारा कुछ मिला के केवल उसकी लैंग्वेज का ही फर्क है। ये अनुवर्ती हो गई, ये पूर्ववर्ती हो गई, इसको क्या कहते हैं, उत्तरवर्ती कहते हैं। तो किसी संख्या की उत्तरवर्ती संख्या में -1 घटा देंगे, -1 कर देंगे तो हम उसकी उत्तरवर्ती प्राप्त हो जाएगी या पूर्ववर्ती प्राप्त हो जाएगी। ये तो हो गया प्राकृतिक संख्या है। अब आते हैं हम लोग पढ़ेंगे पूर्ण संख्या। ये हो गई पूर्ण संख्या। अब पूर्ण संख्या किसे कहते हैं, ये भी आसान है। जीरो सहित गिनती की संख्या को हम क्या कहते हैं, पूर्ण संख्या कहते हैं। जीरो सहित कैसे, 0 1 2 3 4 5 अनंत, माने जीरो सहित गिनती की संख्या को हम क्या कहते हैं, या प्राकृतिक संख्या को हम क्या कहते हैं, पूर्ण संख्या कहते हैं। जीरो सहित।
अब जीरो सहित अगर कह दिया तो इसमें अगर सेम क्वेश्चन यहाँ बनाया जा सकता है। सेम क्वेश्चन क्या है? सबसे छोटी पूर्ण संख्या, सबसे बड़ी अनंत। तो सबसे छोटी जीरो हो गई और सबसे बड़ी अनंत हो गई। यहाँ दो चीजें में फिर मिली कि सबसे छोटी पूर्ण संख्या क्या है? जीरो, सबसे बड़ी अनंत। अनंत क्यों है? प्रत्येक संख्या की उत्तरवर्ती संख्या जो होती है, उत्तरवर्ती नहीं अनुवर्ती संख्या, वो उससे बड़ी होती है। प्रत्येक एक जोड़ने पर उसकी अगली संख्या प्राप्त हो जाएगी, इसलिए जो सबसे बड़ी संख्या होगी वो अनंत होगी। ठीक, आगे ये हो गया। अब आता है एक आपका धन पूर्णांक। धन पूर्णांक, ये धन पूर्णांक क्या होता है? धन पूर्णांक के लिए जान लीजिएगा, हम प्राकृतिक संख्या को ही धन पूर्णांक कहते हैं। ठीक, धन पूर्णांक क्या है? किसी भी संख्या किसी भी नंबर के सामने यदि कोई चिन्ह नहीं दिया है तो सदैव हम उसे धन या धनात्मक मानते हैं। जैसे दे दिया 28, कोई चिन्ह नहीं दिया है, इसे क्या मानेंगे? सदैव पॉजिटिव या धनात्मक मानेंगे। इसका मतलब है ये +28 है, माने जो इस संख्या के आगे कोई चिन्ह नहीं दिया उसे धनात्मक मानते हैं। इसलिए प्रत्येक प्राकृतिक संख्या एक धन पूर्णांक होती है और एक धन पूर्णांक संख्या प्राकृतिक संख्या होती है। ठीक, क्योंकि ये धनात्मक नंबर होती है, इसे लिखा जाए ना लिखा जाए। फिर आता है ऋण पूर्णांक। ऋण पूर्णांक किसे कहते हैं? धन पूर्णांक पहले यहाँ लिख दे एग्जाम्पल में, 1 2 3 4 5 6 अनंत। अब आता है ऋण पूर्णांक। ऋण पूर्णांक क्या है? यह है ऋण पूर्णांक। ऋण पूर्णांक क्या है? नकारात्मक अंकों संख्याओं क्या कहते हैं? ऋण पूर्णांक। जैसे हो गया ये -1, -2, -3, -4, -5, अनंत। अब यहां से भी दो प्रश्न बनेगा। पहला प्रश्न, अगर हम ये पूछे आपसे कि सबसे बड़ी ऋण पूर्णांक धन पूर्णांक क्या होगी, तो सबसे बड़ी अनंत होगी, सबसे छोटी धन पूर्णांक 1। अगर वही ऋण पूर्णांक भी पूछा जाए कि सबसे बड़ी ऋण पूर्णांक कौन होगी, क्या बताइएगा? सबसे बड़ी ऋण पूर्णांक। लेकिन जो सबसे बड़ी ऋण पूर्णांक होती है वो -1 होती है, ये हमेशा याद रखिएगा। अब कोई बच्चा -1 नंबर पाए और कोई बच्चा -5 पाए तो ज्यादा कौन पाया? -1 वाला। तो इसीलिए सबसे बड़ी ऋण पूर्णांक -1 और सबसे छोटी अनंत। इसका ठीक उल्टा आते हैं कब? धन पूर्णांक में सबसे छोटी माइनस प्लस है और सबसे बड़ी माइनस है। ठीक एक दूसरे के क्या है, ये विपरीत होते हैं। कारण क्या है कि सबसे बड़ी ऋण पूर्णांक -1 और सबसे छोटी अनंत, और धन पूर्णांक ठीक इसका उल्टा, सबसे छोटी 1 सबसे बड़ी अनंत। ठीक, तो ये चीजें समझ लीजिए, इसी के आधार पर हम लोग आगे पढ़ेंगे। इसके बाद हम लोग पढ़ लेते हैं संख्या रेखा। संख्या रेखा पे भी इसे हम कहते हैं नंबर लाइन।
अभी इनका प्रयोग करेंगे कैसे, यहाँ से प्रश्न बनेंगे। अभी तो लग रहा होगा कि प्रश्न कैसे पूछेगा, तो हम लोग पढ़ते जा रहे हैं। 0 संख्या रेखा का मतलब क्या होता है कि संख्या रेखा के जब दाएं तरफ जाते हैं तो हमें धनात्मक अंक प्राप्त होते हैं, बाईं तरफ आते हैं तो ऋणात्मक नंबर प्राप्त होते हैं। जैसे -1, -2, -3, -4, -5, -6। हमने क्या देखा कि 0 के जब हम बाईं तरफ जाते हैं हमें नकारात्मक नंबर मिलते हैं, 0 के जब दाईं तरफ जाते हैं हमें धनात्मक नंबर। ठीक, तो 0 क्या हो गया, इसे न्यूट्रल कहते हैं। इसके दाईं तरफ धनात्मक और बाईं तरफ ऋणात्मक, दाईं तरफ धनात्मक और बाईं तरफ, तो यहां से ये धन पूर्णांक हो गया। 0 के दाईं तरफ की संख्या है धन पूर्णांक, 0 के बाईं की तरफ संख्या है ऋण पूर्णांक। अब यहां पूछ दिया जाए कि सबसे बड़ी धन पूर्णांक क्या है तो अनंत, सबसे छोटी धन पूर्णांक 1। अब उल्टा आते हैं ऋण पूर्णांक में, तो सबसे बड़ी ऋण पूर्णांक -1, जो सबसे छोटी यहां है ठीक उसका वो सबसे बड़ी है, और यहाँ जो सबसे बड़ी है वह यहाँ सबसे छोटी है। तो सबसे छोटे ऋण पूर्णांक अनंत, कितना छोटा करेंगे, फिर -1 किया या फिर +1 किया तो बढ़ता जाएगा। यहां क्या करते हैं, प्रत्येक एक जोड़ने पर हमें बड़ी संख्या प्राप्त होती है, और यहाँ एक जोड़ने पे अगली संख्या छोटी प्राप्त होती है। समझ में आ रहा है आप लोग? चलिए ये समझ में आगे बढ़े अब। अच्छा, अब जीरो सहित, अब ये जीरो सहित धन पूर्णांक को क्या कहेंगे? पूर्ण संख्या कहेंगे। जो हमने लिखा है यहाँ कि जीरो सहित धन पूर्णांक या जीरो सहित प्राकृतिक संख्या, जीरो सहित गिनती की संख्या को क्या कहते हैं? पूर्ण संख्या। हमने क्या क्या सीखा? प्राकृतिक संख्याएं, गिनती की संख्याओं को प्राकृतिक संख्या कहते हैं, पूर्ण संख्याएं, जीरो सहित गिनती की संख्याओं को या जीरो सहित प्राकृतिक संख्या को पूर्ण संख्या कहते हैं। धन पूर्णांक, धन पूर्णांक क्या? प्राकृतिक संख्या को हम धन पूर्णांक कहते हैं। ऋण पूर्णांक, ऋणात्मक संख्याओं को हम क्या कहते हैं? ऋण पूर्णांक कहते हैं, नकारात्मक संख्या को। फिर नंबर लाइन पढ़ा, नंबर लाइन माने संख्या रेखा। संख्या रेखा हम क्या देखा कि धन पूर्णांक, ऋण पूर्णांक, पूर्ण प्राकृतिक संख्या को एक ही सरल रेखा में प्रदर्शित किया जाता है। जो जीरो न्यूट्रल होता है, मध्य में होता है। जीरो के दाईं तरफ धनात्मक नंबर, जीरो के बाईं तरफ ऋणात्मक नंबर। फिर सबसे बड़ा धन पूर्णांक अनंत, सबसे छोटा धन पूर्णांक 1, सबसे बड़ी ऋण पूर्णांक -1, सबसे छोटी ऋण पूर्णांक अनंत। इतनी चीजें हम लोगों ने पढ़ लिया। अब आगे चलते हैं। अब जो आगे हम लोग पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे सम संख्या और विषम संख्या। सम संख्या और विषम संख्या। तो सम संख्या विषम संख्या तो शायद बहुत सारे लोग परिचित होंगे और जानते भी होंगे। सम संख्या किसे कहते हैं? अगर आपको जानने का सबसे सरल सा नियम है कि आपको अंक याद है, अंक किसे कहते हैं याद है? अंक नहीं याद है अंकों की संख्या इसे लिख दीजिएगा। पहले ऊपर लिखा हमने 0, फिर नीचे लिखिएगा 1, फिर 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और 9।
ऊपर के इकाई अंक जिनका आएगा वे सभी सम संख्या होंगी और जिनका नीचे का आएगा वे होंगी विषम संख्या। माने जिन संख्या के इकाई का अंक 0, 2, 4, 6, 8 आदि होगा वे सभी संख्याएं सम संख्या होंगी और जिन संख्याओं के इकाई का अंक 1, 3, 5, 7, 9 होगा वे संख्याएं विषम संख्या होंगी। कोई संख्या हमने लिख दिया, जैसे लिख दिया ये, अगर इसके इकाई का अंक इनमें से कोई एक है तो संख्या क्या होगी? सम संख्या। इकाई का अंक क्या होता है? जो सबसे दाहिनी तरफ अंक होता है किसी भी दी गई संख्या के जो दाहिनी तरफ अंक होता है वह यूनिट डिजिट या इकाई अंक कहलाता है। इसमें इकाई अंक क्या है? 6। इसमें से कोई 6 है? हाँ। तो अगर किसी भी संख्या के, अब जैसे यहां लिख दिया जाए 9, अभी हो गया 87,569। अब इसका इकाई अंक क्या हो गया? 9। अब 9 क्या है? इसमें है, इसका मतलब ये संख्या क्या हो गई? विषम संख्या। तो हमने क्या सीखा, जिस संख्या के इकाई का अंक 0, 2, 4, 6, 8 आदि होता है वे सभी संख्या सम संख्या कहलाती है। जिस संख्या के इकाई का अंक 1, 3, 5, 7, 9 होता है वे संख्याएं विषम संख्या कहलाती हैं। उदाहरण में एक दो उदाहरण आपने से लिख लीजिए। कोई भी अंक लिखिएगा उसके इकाई का अंक ये आएगा तो सम, ये आएगा तो विषम। अब आगे अब हम लोग जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे भाज्य संख्या और अभाज्य संख्या। सबसे पहले पढ़ा जाएगा अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या, ये अभाज्य संख्या किसे कहते हैं? अभी हम लोग आगे भी पढ़ेंगे रूल ऑफ डिविजिबिलिटी, विभाज्यता का नियम, लेकिन अभी ये पढ़ लेते हैं कि अभाज्य संख्या किसे कहते हैं। बताइएगा अभाज्य संख्या किसे कहते हैं?
तो स्वयं स्वयं से कटे और एक से उसे अभाज्य कहते हैं।
देखिए ऐसी संख्या है, ये कोई भी संख्या होती है वो तो एक से विभाजित होगी और स्वयं से विभाजित होगी। माने जो संख्याएं एक से विभाजित हो और स्वयं से विभाजित हो, ऐसी संख्याओं को हम क्या कहते हैं? अभाज्य संख्या कहते हैं। ऐसी संख्याएं जो एक से विभाजित हो और स्वयं से विभाजित हो, ऐसी संख्याओं को हम क्या कहते हैं? अभाज्य संख्या कहते हैं। इसका एग्जाम्पल सबसे महत्वपूर्ण है, तो एग्जाम्पल इसका लिख लेते हैं हम लोग 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23 डॉट डॉट अनंत। अब देखते हैं यहाँ से जो सबसे ज्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं वही लिखते हैं। हर बार टेट में इस बार भी पूछा था, 3 साल से टेट में लगातार पूछता है और CTET में भी आज प्रश्न आता है। प्रश्न आता है, इस पहला प्रश्न आता है कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है? 2। सबसे छोटी अभाज्य संख्या 2 एकमात्र ऐसी सबसे छोटी संख्या है जो सम संख्या है, माने यह एक सम संख्या भी है और अभाज्य संख्या भी है। तो 2 एक सम अभाज्य संख्या है, सम संख्या भी है और अभाज्य संख्या भी है। तो इसके लिए दो चीजें आएंगी। पहला तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या 2 है, सबसे छोटी सम अभाज्य संख्या वह भी 2, सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या 3। यह विषम संख्या भी है और अभाज्य भी है, और इससे बड़ी जितनी भी संख्याएं हैं सब विषम संख्या अभाज्य है। लेकिन सबसे छोटी विषम अभाज्य पूछेगा तो 3, और सबसे छोटी अभाज्य संख्या 2, और सबसे छोटी सम अभाज्य संख्या पूछेगा तो। अब प्रश्न आता है, अब आजकल नया ट्रेंड निकाला है कि 1 से लेके 100 तक के बीच कुल कितनी अभाज्य संख्या होंगे, या कुल कितनी अभाज्य संख्या होगी, कुल कितनी अभाज्य संख्या होगी बताएं। इसको लिखेंगे पूरा, 1 से लेके 100 के बीच, या 1 से लेके अभाज्य संख्या, 1 से लेके 100 तक के बीच कुल कितनी अभाज्य संख्याएं होंगी बताइएगा। आप 1 से लेके 100 तक लिख लीजिएगा, लिखने में उसको गिन लीजिएगा, क्योंकि सीधा प्रश्न पूछेगा कि 1 से लेके 100 तक के बीच में कुल कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं, तो लिख लीजिएगा 25 संख्याएं। उत्तर इसका लिख लीजिएगा कि 1 से लेके 100 तक के बीच में कुल 25 अभाज्य संख्याएं होती हैं। कितनी अभाज्य संख्या होती है? 25 अभाज्य संख्याएं। फिर एक अपने से उसी में छांट लीजिएगा कि 1 से लेके 75 तक के बीच में कुल कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं। फिर 1 से लेके 50 तक के बीच में कुल कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं। फिर 1 से लेके 25 तक के बीच में कुल कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं, इतना लिख लीजिएगा। इस बार सुपर टेट में प्रश्न सीधा पूछ लिया था, यही पूछा था, यही लाइन कि 1 से लेके 25 तक के अभाज्य संख्याओं का औसत क्या होगा, यही पूछा था इस बार। यहाँ ये जो हमने सामने लिखा है, औसत क्या होता है? कुल पदों का योग बटे कुल पदों की संख्या। इस बार यही पूछा था, 1 से लेके 25 तक के सभी अभाज्य संख्याओं का औसत क्या होगा, तो ये भी निकाल लीजिएगा, 1 से लेके 25 तक के सभी अभाज्य संख्याओं का औसत क्या होगा। ठीक, ये इस बार सीधा पूछ लिया था सुपर टेट में। और ये ऋणात्मक पूर्ण संख्या क्या है? 2 है, ये भी पूछा था UPTET में। ये दोनों प्रश्न यहाँ से इस बार पूछे गए थे। तो आपको क्या याद रखना है, 1 से लेकर 100 तक की अभाज्य संख्या, हो सके तो टाइम मिलेगा औसत निकाल लीजिएगा, याद रहेगा तो परीक्षा में आसान हो जाता लगाना। 1 से लेकर 75 तक कुल अभाज्य संख्या, 1 से लेकर 50 तक कुल अभाज्य संख्या, 1 से लेकर 25 तक कुल अभाज्य संख्या, ठीक, इनका औसत क्या होगा, ये सारी चीजें निकाल कर रखे रहिएगा। और एक दो से स्टार्ट होनी है और आगे बढ़ते चलिएगा। ठीक, फिर आगे जो पढ़ेंगे वो है भाज्य संख्या।
तो भाज्य संख्या किसे कहते हैं? सीधी सी भैया, जो संख्या अभाज्य नहीं हो भाज्य होंगी, जो संख्याएं अभाज्य नहीं हो भाज्य होगी, लेकिन वे संख्याएं जो एक से विभाजित हो, स्वयं से विभाजित हो तथा किसी अन्य संख्या से विभाजित हो, ऐसी संख्याओं को हम भाज्य संख्या कहते हैं। जैसे 4, 6, 8, 9, 10, 12, 14, 15, 16 डैश डैश बढ़ते रहेंगे। अब सबसे छोटी जो भाज्य संख्या होती है वो क्या होती है? 4। सबसे छोटी भाज्य संख्या क्या होगी? 4। ठीक। और यह सबसे छोटी समभाज्य संख्या भी है। अगर यह प्रश्न आ जाए कि सबसे छोटी विषम भाज्य संख्या क्या होगी, बताइए। सबसे छोटी विषम भाज्य संख्या, हाँ सही जवाब 9 होगा। 9 क्या है? सबसे छोटी भी है और अभाज्य भी है, तो ये सम में हो गई सबसे छोटी, ये विषम में हो गई सबसे छोटी। जबकि सबसे छोटी भी 4 है और सम में भी 4 है, और विषम में पूछेगा तो 9 है। ठीक। अब एक प्रश्न और पूछ सकता है कि 1 से लेकर 100 तक के बीच में कुल कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं? 1 से लेकर 100 तक के बीच में कुल कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं?
75, 75,
हाँ हाँ, अब तो ये तो समझ में आ गया कि जब 1 से लेकर 100 तक के बीच में 25 अभाज्य होती है तो सीधी सी लॉजिक लगा लेगा कोई कि भैया 100 में से 25 निकल गया तो 75 होगा ना। आपने भी सही लॉजिक लगाया है, लेकिन गलती क्या हो गई कि एक जानते रहिए हमेशा, एक न तो भाज्य होता है ना भाज्य, एक न तो भाज्य होता है ना, तो एक कम कर देंगे तो 99 हो गया, 99 से 25 गया तो कितना हो जाएगा?
74,
74, माने 74 भाज्य संख्याएं होती हैं। 1 से लेकर 100 तक के बीच में कुल 74 अभाज्य संख्याएं होती हैं, जबकि होनी चाहिए 75, लेकिन 74 क्यों है? क्योंकि एक न तो भाज्य होती है न अभाज्य।
रूल क्या है ये?
हाँ,
एक का क्या है?
एक कुछ नहीं है, इसीलिए एक न तो भाज्य है न अभाज्य। और ऋण संख्या किसे कहते हैं? तो अभाज्य संख्या को ऋण संख्या कहते हैं, याद रखिएगा। कभी कभी प्रश्न पूछता है ऋण संख्या किसे कहते हैं, कहीं ऋण तो पढ़े ही नहीं है, तो अभाज्य को ऋण कहते हैं, अभाज्य को ही। तो सबसे छोटी ऋण संख्या 2, क्योंकि एक न तो भाज्य होती है ना अभाज्य होती है। ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया आपको? चलिए, अगर ये समझ में आ गया होगा तो फिर 1 से लेके 25 तक के बीच में कुल कितनी अभाज्य संख्या होती है? 9। 1 से लेके 100 तक के बीच में 25।
25,
अब बाकी आप लोग बताइएगा 1 से लेके 50 तक के बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं, 1 से लेके 75 तक के बीच में कुल कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं, इतना आप लोग बताइएगा। इसको एक बार सॉल्व कर लीजिएगा। इसके बाद फिर हम लोग आगे पढ़ेंगे परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या, क्योंकि वो बड़ा लेंदी है, वहां से प्रश्न आता है, उसको पढ़ने, उसके पढ़ने बाद फिर इसके अंदर और बढ़ेंगे CTET की तरफ।